एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड है, वहाँ अभी तक तो मामला यह था कि बहुत ही ऊँट के मुँह में जीरे जैसी पेंशन की बात होती थी, लेकिन नया प्रावधान यह कह रहा है कि आप अब ज़्यादा पेंशन ले सकते हो। उसका एक पूरा हिसाब किताब है, आपकी बेसिक सैलरी का खेल है पूरा, वो हम अभी समझेंगे।
EPS 95 pension धारकों की पेंशन बढ़ोतरी को लेकर बहुत ही बड़ी खुशखबरी। EPS 95 पेंशन को लेकर अभी अभी सरकार ने की चार नई घोषणाएँ, जिससे कि सभी EPS 95 पेंशन धारक उनका 2014 के बाद बहुत ही बड़ा पेंशन में बदलाव होने जा रहा है, जिसके बाद उनकी प्रमुख पेंशन बढ़ोतरी की सारी मांगे वो मंजूर होने वाली हैं। आज की बैठक से आप सभी की पेंशन को लेकर बहुत बड़े निर्णय लिए गए हैं, जिसके अनुसार लोकसभा चुनाव 2024 से पहले आपकी पेंशन पर फाइनली आज बहुत ही बड़ा फैसला हो चुका है, जिसके अनुसार EPS 95 पेंशन धारक है उनको अब पेंशन में कौन कौन से उनकी बदलाव देखने को मिलेंगे, उसी के साथ में उनकी पेंशन बढ़ोतरी को लेकर भी बहुत बड़ा फैसला हुआ है। तो कितनी आपकी पेंशन की राशि में बढ़ोतरी होगी, साथ ही केंद्रीय कर्मचारी उनके लिए भी बहुत ही बड़ा सरकार ने ऐलान जारी कर दिया। उनका डीए, नए डीए को लेकर भी बहुत बड़ा फैसला किया है कि आपको 2024 में नया डीए कितना मिलेगा। चार माह का जो बकाया था एरियर, उसको लेकर भी बहुत बड़ा फैसला हुआ, जो कि आपका चार माह का एरियर बकाया था उस राशि को लेकर भी बहुत बड़ा इस बैठक के अंदर फैसला लिया गया। साथ ही आपकी ओपीएस की प्रमुख मांगों को लेकर जो कर्मचारी पेंशन वर्ग है वो काफी लंबे समय से सरकार से आस लगे हुए बैठे हैं कि आंदोलन कर रहे हैं कि सरकार ओपीएस कब बहाल करेगी। उनकी ओपीएस बहाली को लेकर भी सरकार ने एक बार फिर उन्हें बहुत बड़ा आश्वासन दिया है, जिसके अनुसार उनकी ओपीएस की बहाली कब तक होने वाली है, क्या ओपीएस 2004 से पहले जो लागू थी वही सेम की सेम वैसी यानी कि नियम शर्तों के साथ आपकी ओपीएस लागू होगी या फिर नहीं, इसका भी खबर का पूरा विश्लेषण आपको करके दिखाएँगे कि आपकी पेंशन को लेकर पूरा अपडेट क्या होने वाला है। साथ ही आपकी ईपीएस पेंशन में कौन कौन से बदलाव होने वाले। तो आइए जानते हैं सारी खबरों को विस्तार से। और अभी तक आपने इसी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर दीजिएगा ताकि नई वीडियो ऐसी और भी आपको सबसे पहले देखने को मिलेगी। तो सबसे पहली बड़ी खबर की बात करें तो आप सभी की EPS 95 पेंशन को लेकर तमाम बहुत ही बड़ी महत्वपूर्ण अपडेट आ रही है, जिसके अनुसार आपकी जो पेंशन की राशि है वर्तमान में एक हजार रुपये की मिलती है, वो राशि अब बढ़कर के सात हजार पाँच सौ रुपये की मिनिमम पेंशन को लेकर अपडेट आ रही है, जिसके अनुसार आपकी जो अन्य भी साथ में मांगे है कि ईपीएस पेंशन के साथ चार सूत्री आपकी मांगे हैं, उनके बारे में बात करेंगे। साथ ही आपकी ओपीएस वाले को लेकर सरकार ने एकदम नया फॉर्मूला आपकी पेंशन को लेकर पेश कर दिया है, जिसके अनुसार आपकी ओपीएस की सारी टेंशन है वो अब खत्म हो जाएगी, उसके बारे में बात करेंगे। साथ ही अठारह माह का एरियर जारी करने को लेकर भी बहुत बड़ा यानी कि फैसला हुआ है। तो तमाम आपके इन मुद्दों को लेकर जो काफी लंबे समय से कर्मचारी इंतजार कर रहे थे, उन सभी कर्मचारियों के लिए अच्छी गुड न्यूज आ चुकी है। इन सभी खबरों के बारे में यानी कि विस्तार से जानेंगे कौन सी खबर किस हद तक पूरी तरह से सही है, जिसके अनुसार कौन से यानी कि अपडेट है वो आपकी पेंशन को लेकर लागू होने वाले, जिसके अनुसार आपको पेंशन मिलेगी। तो कौन कौन से यानी कि आपके नियम जो एक दिसंबर से लागू होंगे और पेंशन की राशि क्या आपको एक दिसंबर को आपके खाते में ट्रांसफर होगी या फिर नहीं, इसके बारे में भी आपको विस्तार से जानकारी बताएँगे। तो कृपया करके वीडियो अंत तक देखते रहिएगा।
तो चलिए जानते हैं इन सभी खबरों को विस्तार से। आपकी एरियर की जो टेबल नई जारी हुई, इस टेबल के अनुसार आपको मिलेगा नया एरिया जो आपकी एरियर की राशि है। अब बात करते हैं कि 2014 के बाद आपकी ईपीएस pension में कौन सा बड़ा बदलाव हो रहा है, जिसके अनुसार आपकी pension की राशि को तीन चरणों के अंदर बढ़ोतरी की जाएगी। तो यानी कि आपकी जो वर्तमान में एक हज़ार रुपये की pension मिलती है आपको मिनिमम, यानी कि उसी जगह आपको यानी कि pension मिलेगी वो तीन चरणों के अंदर pension धारकों की बढ़ोतरी की जाएगी, जिसमें कि आपको सात हज़ार पाँच सौ रुपये की pension मिलेगी, आठ हज़ार पाँच सौ रुपये की pension मिलेगी और नौ हज़ार रुपये की pension आपको मिलेगी। इसके लिए तीन जो नई लिस्टें जारी की है, जिसके बारे में आपको बताएँगे कि पहली लिस्ट के अनुसार जो कर्मचारी आएँगे, जो वर्तमान में एज के आधार पर आपकी pension की बढ़ोतरी को लेकर सुझाव जारी हो रही है सरकार के द्वारा और मीडिया रिपोर्ट के अनुसार ऐसे दावा किया जा रहा है कि आपकी जो एज है उस एज के आधार पर सरकार डिवाइड करके आप सभी को pension में बढ़ोतरी का फायदा देगी। जैसा कि तीन चरण होने वाले हैं, जिसमें कि पहले चरण के अंदर जो pension धारक आएँगे जिनकी एज अट्ठावन साल से कम होगी, जिनका कंट्रीब्यूशन भी अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है दस वर्ष का और वो अभी नए pension धारक है, तो तकरीबन उन्हें सात हज़ार पाँच सौ रुपये के साथ में डीए आपको मिलेगा। बात करें दूसरी लिस्ट की, तो दूसरी लिस्ट के अनुसार आपको pension मिलेगी आठ हज़ार पाँच सौ प्लस डीए की, यानी कि महँगाई भत्ता आपको मिलेगा, साथ में आपको मेडिकल की सुविधा भी मिलेगी। यानी कि जो मेडिकल भत्ते के रूप में आपको एक्स्ट्रा में दो हज़ार पाँच सौ रुपये की राशि मिलेगी और आपकी pension की राशि मिनिमम आठ हज़ार पाँच सौ रुपये की होगी। और बात करें तीसरी लिस्ट की, तो तीसरी लिस्ट के अनुसार आपको pension है जो नौ हज़ार रुपये की मिलेगी और यहाँ पर आपको यानी कि जो मेडिकल भत्ता वो भी मिलेगा। जो मेडिकल भत्ता यानी कि आठ हज़ार पाँच सौ रुपये की pension धारक है उनके लिए जो मेडिकल भत्ता था उनके लिए यह सिस्टम था कि उनको अट्ठावन साल से एज अधिक होनी चाहिए और उनका यानी कि जो दस वर्ष का रेगुलर कंट्रीब्यूशन है वो भी कंप्लीट होना चाहिए। और इसी तरह अगर आपका एज यानी कि अट्ठावन साल को छोड़ दे और आपका एज भारत में सत्तर साल से अधिक है और आपका यानी कि कंट्रीब्यूशन भी दस वर्ष से यानी कि अधिक हो चुका है, यानी कि आपने पूरा कर लिया है या फिर आपका बीस वर्ष का कंट्रीब्यूशन हो चुका है, आप अट्ठावन साल के अंदर रिटायर्ड हुए थे, तो फिर आपको अब pension मिलेगी नौ हज़ार रुपये की, यानी कि जो वृद्ध pension धारक है जिनकी एज यानी कि सत्तर वर्ष से अधिक है तो उनको यानी कि pension की राशि नौ हज़ार रुपये की मिलेगी, साथ में डीए मिलेगा और मेडिकल भत्ता यानी कि पाँच हज़ार रुपये का मिलेगा। यानी कि आपकी मेडिकल भत्ते को लेकर इस तरह के जो सुझाव जारी है, जिसके अनुसार आपकी चार फैसलों पर मोहर लगी है, तीन आपके मुद्दे तो जो कि आपकी pension को लेकर होने वाले हैं और एक आपकी ओपीएस को लेकर है, जिसमें कि आपकी ओपीएस वाली को लेकर सरकार है जो फिर से विचार करिए, जिसके अनुसार आपकी ओपीएस कैसे बहाल की जाएगी, उसको लेकर क्या फॉर्मूला होने वाला है उसके बारे में बात करेंगे। साथ ही जो अठारह माह का एरियर की राशि है वो आपके कब तक यानी कि खाता में आपके आने वाली है, भुगतान होने वाली है। अब यानी कि आपको बता दें कि इस अपडेट के अनुसार जो सुझाव जारी हुआ है, जिसके अनुसार ऐसा दावा किया जा रहा है कि तीन चरणों के अंदर आपकी pension की बढ़ोतरी होगी, लेकिन सरकार ने इसको लेकर कोई भी आधिकारिक घोषणा अभी तक जारी नहीं की है। यह जानकारी मीडिया रिपोर्ट के आधार पर है और इसे यानी कि आप सही न माने, क्योंकि यह जानकारी सरकार ने आधिकारिक कोई भी वेबसाइट या सरकार ने इसको लेकर कोई भी पुष्टि नहीं की है। यह खबर यानी कि मीडिया आधारित है। तो इस तरह यानी कि आपकी pension को लेकर प्लान बताया जा रहा है कि सरकार इस तरह लागू कर सकती है, लेकिन फाइनली अभी तक सुप्रीम कोर्ट ने आपकी सीलिंग को लेकर कोई भी फैसला नहीं सुनाया, लंबित फैसला है। जैसे ही सुप्रीम कोर्ट इस सीलिंग को लेकर पंद्रह हजार रुपये की उसको यानी कि सुलझाता है उस फैसले को, तो उसके बाद ही आपकी pension की राशि में यह जो चरण जारी किया, जिसके अनुसार भी हो सकती है बढ़ोतरी या फिर नई सरकार भी चरण जारी कर सकती है। तो इस तरह का अनुमान किया जा रहा था कि तीस दिसंबर को आपकी pension को लेकर ऐलान हो जाएगी, लेकिन अभी तक इसको लेकर कोई भी खास अपडेट जारी नहीं हुआ है। तो बात करेंगे एक दिसंबर से आपकी pension की राशि कौन सी यानी कि ट्रांसफर होगी।
तो ये यानी कि नवंबर की जो पेंशन की राशि है, जो यानी कि इस महीने की नवंबर महीने की जो तीस तारीख को यानी कि जो आपका वर्किंग डे का महीने का जो लास्ट डे होता है उसको यानी कि तीस से लेकर के एक दिसंबर तक आपके खाते में ये राशि ट्रांसफर हो जाएगी नवंबर महीने की, जिसमें कि आपको बढ़ोतरी नहीं मिलेगी। अनुमान ऐसा किया जाए कि दिसंबर की जो पेंशन होगी उसमें आपको जल्द बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है, लेकिन आधिकारिक सरकार ने अभी तक कोई घोषणा नहीं की है। अब बात करते हैं नए साल में केंद्रीय कर्मचारी और पेंशन धारक उनको कैसे गुड न्यूज मिलेगी देखने को। तो उनके लिए भी ताज़ा जानकारी आ रही है कि केंद्रीय कर्मचारी और पेंशनर्स को सरकार ने साल में इनकी बहुत बड़ी उनके लिए अच्छी खबर दी है। कर्मचारियों की महंगाई भत्ते में चार फीसदी का और इजाफा माना जा रहा है, जो कि आपको बयालीस से छियालीस फीसदी, छियालीस से यानी कि आपको लगभग पचास फीसदी या इक्यावन फीसदी का डीए बढ़ोतरी को लेकर अनुमान लगाया जा रहा है। यह खबर सामने आ रही है कि नए साल पर सरकार एक बार फिर से डीए और डीआर की दरों में बढ़ोतरी कर सकती है। केंद्रीय कर्मचारी और पेंशन धारकों के लिए साल 2024 है, जो कि सौगातों भरा होने वाला है। 2023 की तरह 2024 में भी महंगाई भत्ते में बम्पर बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। हालांकि 2024 में कितना बढ़ेगा डीए उसको लेकर जो एआईसीपीआई इंडेक्स के छमाही आंकड़ों पर निर्भर करेगा। अब तक के जुलाई से सितंबर के आंकड़े जारी हो चुके हैं, जिसके बाद इंडेक्स है एक सौ सैंतीस पॉइंट पाँच पॉइंट पर आ गया है, जो कि डीए का स्कोर अड़तालीस पॉइंट पाँच चार फीसदी पर पहुंच गया। इसका अनुमान है कि लगभग पचास फीसदी के तकरीबन ऊपर ही आपका डीए में बढ़ोतरी रहने वाली है। अगले दो दिन में अक्टूबर के आंकड़े भी जारी होने वाले हैं, जिसके संकेत मिलेंगे कि 2024 में आपका कितना बढ़ाया जा सकता है डीए। 2024 में चार या पाँच फीसदी की बढ़ोतरी को संभव माना जा रहा है। जो अर्थशास्त्री उनके द्वारा कुछ मीडिया रिपोर्ट के अनुसार दावा किया जा रहा है कि आपकी जो डीए की राशि है जो कि आपका पचास या इक्यावन फीसदी हो सकता है, जिसके बाद आपका पचास फीसदी डीए होने के बाद इसे शून्य भी कर दिया जाता है। साल में यानी कि दो बार यानी कि आपका जो यानी कि महंगाई भत्ता है जो डीए उसमें बढ़ोतरी की जाती है, जो डीआर होती है उनकी दरों में संशोधन किया जाता है, जो कि एआईसीपीआई इंडेक्स के छमाही आंकड़ों पर निर्भर करता है। तो इस तरह यानी कि जो आंकड़े जारी होंगे अक्टूबर के, उसके बाद आपके जो यानी कि डीए में कितनी बढ़ोतरी होगी वो यानी कि निर्धारित किया जाएगा। फिलहाल आपके लिए इस तरह की अपडेट होने वाली। बात करें आपकी ओपीएस को लेकर भी सरकार नया प्लान बनाने जा रही है। बात करें आपकी ओपीएस वाली सरकार कब तक करने वाली है, क्या ओपीएस 2004 से पहले जो आपकी लागू थी उसे फिर से लागू करेगी सरकार, या फिर आपको 2004 के बाद एनपीएस मिल रही है उसमें संशोधन करेगी सरकार। इसको लेकर सरकार ने अभी तक कोई भी खास तौर पर आप सभी के लिए कोई भी अपडेट नहीं जारी किया है। सरकार के द्वारा ऐसा कोई भी ताजा अभी तक मीडिया रिपोर्ट के अनुसार भी ऐसी तो ताजा जानकारी आ रही है जिसके अनुसार एनपीएस में संशोधन को लेकर अपडेट आ रही है। सरकार संशोधन करेगी और आकर्षित इसे बनाएगी एनपीएस को, लेकिन आपकी ओपीएस वाले को लेकर फिलहाल तो सरकार के द्वारा भी कोई भी जानकारी नहीं आई। लेकिन जो पेंशन धारक है उनके द्वारा यानी कि दस दिसंबर को एक महारैली बड़ी करने को लेकर चेतावनी दी गई है सरकार को, जिसके अनुसार उनका कहना है कि अगर पेंशन धारकों की जो ओपीएस वाली है सरकार नहीं करती है तो उनके लिए अंतिम विकल्प है जो कि यह रैली होने वाली है। अगर रैली के अंदर भी जो पेंशन धारक है उनकी जो मांगे है उनको सरकार पूरी नहीं करती है तो फिर अनिश्चितकाल हड़ताल पर पेंशन धारक जाने वाले और अनिश्चितकाल हड़ताल करेंगे, जिसके बाद सरकार को यानी कि ये कदम उठाने पड़ेंगे, जिसके अनुसार उनकी ओपीएस बहाल होगी। इस तरह का जो आपके लिए मीडिया रिपोर्ट के अनुसार अपडेट होने वाला है। तो फिलहाल आपकी ओपीएस, एनपीएस, ईपीएस को लेकर इस तरह के आज दिन भर के अपडेट होने वाले। तो ऐसी और भी ताजा अपडेट पाना चाहते हैं तो अभी तक आपने इसी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर दे। नेक्स्ट वीडियो सबसे पहले आपको देखने को मिलेगी।